Chhattisgarh की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं लीना। आइए देखते हैं आज की सुर्खियां। कोर्ट में पेश किया गया बापू का अपमान करने वाला कालीचरण, अदालत ने भेज दिया दो दिन के पुलिस रिमांड पर। छत्तीसगढ़ में बढ़ा कोरोना का खतरा, एक ही दिन में एक सौ पचास नए मरीज मिलने के बाद हरकत में आई सरकार। नए साल के सार्वजनिक जश्न को लेकर गाइडलाइन जारी, केवल एक तिहाई लोगों को ही मिलेगी प्रवेश की अनुमति। और देवव्रत की दूसरी पत्नी विभा ने पहली पत्नी को महल में घुसने से रोका, उदयपुर पैलेस का खुला ताला तो नाराज लोगों ने किया पथराव। अब देखते हैं खबरों विस्तार से। रायपुर की धर्म संसद में महात्मा गांधी का अपमान करने वाले कालीचरण को कल देर रात शाम रायपुर कोर्ट में पेश किया गया। रात करीब आठ बजकर चालीस मिनट पर जब वो बाहर आए तो उसने ओम काली जय श्री राम के नारे लगाए। कोर्ट में जब जज ने पूछा तो कालीचरण ने अपना नाम अभिजीत सराग और उम्र पैंतालीस साल बताई।
कोर्ट में पेश किया गया बापू का अपमान करने वाला कालीचरण, अदालत ने भेज दिया दो दिन के पुलिस रिमांड पर। अदालत में कालीचरण के वकील पुलिस की कार्रवाई को गलत बताते हुए उसको छोड़ने की मांग करते रहे। वकीलों ने कहा कि इस केस में बिना नोटिस के गिरफ्तारी की गई है। कोर्ट ने बचाव पक्ष के वकीलों की दलीलों को सुनने के बाद कालीचरण को दो दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया। कोर्ट रूम में वकीलों ने बहस करते हुए कालीचरण को आतंकवादी तक कह दिया। इसका बाकी वकीलों ने जमकर विरोध किया। बाहर कालीचरण के समर्थक और कई भाजपा नेता नारेबाजी कर रहे थे। कोर्ट कैंपस में जय श्री राम और मुख्यमंत्री के खिलाफ नारे लगाए गए। जज चेतना ठाकुर की कोर्ट में कालीचरण को पेश किया गया था। उन्होंने बाहर मचे हंगामे पर फटकार भी लगाई। उधर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के खिलाफ अशोभनीय टिप्पणी करने वाले खाद्य अधिकारी संजय दुबे को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के वक्त संजय दुबे अपने घर पर सो रहे थे। रायपुर पुलिस के मुताबिक फेसबुक में खाद्य अधिकारी संजय दुबे द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विरुद्ध अशोभनीय टिप्पणी की गई थी। समाज में वैमनस्य फैलाने संबंधी टिप्पणी करने के मामले में हीरा नागरची की शिकायत पर थानागंज में आरोपी संजय दुबे के विरुद्ध मामला दर्ज किया गया।
छत्तीसगढ़ में लगातार कोरोना का खतरा बढ़ता जा रहा है। यहां एक ही दिन में एक सौ पचास नए मरीज मिलने के बाद सरकार अब हरकत में आ गई है। आज चीफ सेक्रेटरी अमिताभ जैन ने सभी कलेक्टर्स की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग ली और चार पन्नों का गाइडलाइन जारी किया।
सरकार का कहना है कि अभी प्रदेश में ओमिक्रॉन संक्रमण का एक भी मरीज नहीं मिला है, मगर पॉजिटिविटी दर बढ़कर शून्य दशमलव शून्य चार फीसदी हो चुकी है, जो कि चिंता का विषय है। इसे देखते हुए सभी कलेक्टरों को निर्देश दिया गया है कि जिस भी गांव में एक भी पॉजिटिव मरीज है उसे कंटेनमेंट जोन बनाया जाए। उसी तरह शहरी इलाकों के वार्डों में भी अगर कोई एक भी संक्रमित मिलता है तो उसे भी कंटेनमेंट जोन बनाया जाएगा। कलेक्टरों को इस बात का भी निर्देश दिया गया है कि रेल, हवाई और सड़क मार्ग से दूसरे राज्यों से आने वाले लोगों की सीमावर्ती सड़क पर ही कोरोना जांच की व्यवस्था की जाए।
पॉजिटिव मरीज के कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में सख्ती के निर्देश दिए गए हैं। पॉजिटिव मरीज के संपर्क में आए लोगों को रिपोर्ट आने तक क्वारंटाइन करने के भी निर्देश कलेक्टरों को प्रमुख सचिव ने दिए हैं।
छत्तीसगढ़ में भी कोरोना वायरस और ओमिक्रॉन का खतरा बढ़ता जा रहा है। इस वजह से नए साल के मौके पर होने वाले जश्न के मद्देनजर पूरे प्रदेश के लिए गाइडलाइन जारी की गई है। वहीं कोरबा और रायगढ़ में नए साल के जश्न पर रोक लगा दी गई है।
शासन द्वारा जारी आदेश के मुताबिक अब सार्वजनिक जश्न पर केवल एक तिहाई क्षमता तक ही व्यक्तियों को भाग लेने की अनुमति दी गई है। बता दें कि इससे पहले कार्यक्रम स्थलों पर पचास प्रतिशत लोगों को जाने की अनुमति दी गई थी, जिस पर आंशिक संशोधन किया गया है। उधर कोरबा और रायगढ़ जिले में नए साल के सार्वजनिक जश्न पर प्रशासन ने रोक लगा दी है। इस संबंध में कलेक्टोरेट से प्रतिबंधात्मक आदेश भी जारी कर दिया गया है। इन जिलों में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सावधानी स्वरूप यह आदेश जारी किया गया है। अब नववर्ष के उपलक्ष्य में यहां होटलों और सार्वजनिक स्थानों में उत्सव या पार्टी का आयोजन प्रतिबंधित रहेगा।
छत्तीसगढ़ के खैरागढ़ में देवव्रत सिंह के निधन के बाद संपत्ति का विवाद बढ़ गया है। यहां गुरुवार को उदयपुर पैलेस का ताला खोला गया। ताला खुलने के साथ हंगामा भी शुरू हो गया।
दरअसल खैरागढ़ के राजा स्वर्गीय देवव्रत सिंह की दूसरी पत्नी विभा सिंह ने पहली पत्नी पद्मा सिंह को भीतर आने से रोक दिया। तब बाहर मौजूद लोग विभा के खिलाफ नारेबाजी करते हुए पथराव करने लगे। सुबह ग्यारह बजे से परिवार के दोनों पक्षों के लोग उदयपुर में जुटे हुए थे। काफी चर्चा और विचार विमर्श के बाद पुलिस व प्रशासन की मौजूदगी में दोपहर तीन बजे पैलेस का ताला खुला। देवव्रत सिंह के बेटे राजा आर्यव्रत ने उदयपुर पैलेस का ताला खोला। आर्यव्रत और राजकुमारी शताक्षी सिंह के साथ पद्मा सिंह भी पैलेस के कमरे में दाखिल हो रही थी, जिस पर विभा सिंह ने आपत्ति जता दी। मौके पर दोनों पक्षों के वकील भी मौजूद थे। विभा सिंह की कड़ी आपत्ति के बाद पद्मा को भीतर दाखिल नहीं होने दिया गया। पैलेस के बाहर जुटी भीड़ विभा सिंह पर बच्चों पर अत्याचार करने और देवव्रत सिंह को लगातार प्रताड़ित करते रहने का आरोप लगा रही हैं। देर शाम जब आर्यव्रत सिंह के खैरागढ़ जाने की खबर फैली तो भीड़ और आक्रोशित हो गई। भीड़ में मौजूद कई महिलाएं मेन गेट को तोड़कर पैलेस के मैदान में जा घुसी। पुलिस की टीम भी भीड़ को नहीं संभाल पाई। यहां हुए हंगामे के बाद भीड़ को पुलिस ने भगाया और पूरे गांव में मार्च किया। इस दौरान पुलिस के जवानों ने पथराव से बचने के लिए कुर्सियों को सर पर उठा लिया और हंगामा करने वालों को खोजती रही। दरअसल देवव्रत सिंह के निधन के बाद घर पर उनकी दूसरी पत्नी का दखल है और वह देवव्रत की पहली पत्नी के दोनों बच्चों को प्रताड़ित कर रही है। इससे गांव वाले काफी नाराज हैं। पैलेस में जब ग्रामीणों ने दूसरी पत्नी विभा सिंह की मनमानी देखी तो वे भड़क गए। ग्रामीणों ने पुलिस की गाड़ी पर भी पथराव किया। फिलहाल खैरागढ़ में तनाव का माहौल है और पूरा गांव छावनी बना हुआ है।
छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले के रिहायशी कॉलोनी में दबिश देकर पुलिस ने कोयला व्यापारी, ट्रांसपोर्टर समेत तीन जुआरियों को गिरफ्तार किया है।
बिलासपुर जिले के चकरभाटा थाना क्षेत्र के आशीर्वाद वैली कॉलोनी के एक मकान के बरामदे में जुआरियों का फड़ जमा था। पुलिस ने मौके से जुआ खेल रहे कोयला कारोबारी भुवनेश्वर गोयल उर्फ मुंडा गोयल, ट्रांसपोर्टर राजू खान और दीपू उर्फ संजू मानिकपुरी को गिरफ्तार कर जुआ एक्ट के तहत कार्रवाई की गई है। पुलिस ने इनके पास से दो लाख पैंतालीस हजार रूपए जब्त किया है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live के साथ। नमस्कार।